हेलो केट्स कैसे हैं आप सब लोग अच्छे हैं वेरी गूड देखें आज हम आपके पार्ट तेरा चूँ चूँ पार्ट के कटी शब्दों का शुत लेख लेंगे इससे पहले हमने इस पार्ट को पढ़ना सीखा इसके पार्ट में क्या कहानी थी उसके बारे में जाना और आपको वग दिया था ना आपको कटी शब्द अपनी कार्रे पुस्तिका में लिखने हैं और अच्छे से याद करने हैं अगली कक्षा में हम उन कटी शब्दों का शुत लेख लेंगे तो चलिए आज आप उनका शुत लेख है सारे बच्चे अपनी पैंसिल एरेजर और न लिखना है तो शुरू करें चलिए सबसे पहले आपको लिखना है चिडिया कि ध्याज सुनेंगे किस वर्ड पर कौन सी मात्रा हीगी चिडिया चुडिया लिख लिए आप सब ने वैरी गुड अब आप लिखिये जंगल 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 लिख लिया वेरी गुड अब लिखिये सुना उंगी पहले सुना लिख लीजिये पिर उंगी और फिर दोनों को मिलाएंगे तो क्या बनेगा सुनांगी सुनांगी लिख लिया वैरी गुड अब आपको लिखना है गोंसला गोंसला लिख लिया वेरी गुड अब लिखिये बर्चा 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 डन वेरी गुड अब लिखिये प्यार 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 लिखा वैरी गुड अब आपको लिखना है मौसी मौसी लिख लिया आप लोगोंने वैरी गुड अब लिखिये किसक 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 लिख लिया वैरी गुड अब लिखिये बिली यानि कि बिली लिख लिया वैरी अब लिखिये अच्छे अच्छे लिख लिख लिया वैरी गुड तो यह हो गया आपके पार्ट तेरा के कर्टी शब्दों का शुरत्रेक और आपका homework ये है आपको पार्ट 13 के शब्दार्थ अपनी notebook में लिखने है और उन्हें अच्छे से learn करना है ओके बाई बाई